बच्चों, आज मैं आपसे कक्षा 11 व्यवसाय अध्ययन के अध्याय 5 व्यवसाय की उभरती पद्धतियों के अंतर्गत ई व्यवसाय के परिचय, अर्थ और क्षेत्र के बारे में चर्चा करूंगा। आइए प्रारंभ करते हैं। देखिए बच्चों, जो व्यवसाय है यह हमारे यहाँ प्राचीन काल से ही, प्राचीन समय से ही चलता आ रहा है और इसमें निरंतर, इसके अंदर निरंतर क्या होता रहा है, बदलाव होता रहा है। पहले जहां वस्तु विनिमय हुआ करता था, वस्तु विनिमय एक व्यापारी से दूसरा व्यक्ति जब वस्तु खरीदता था तब वस्तु में ही लेन देन होता था। एक व्यक्ति अपनी वस्तु दूसरे व्यक्ति को देता था और उसके पास जो वस्तु होती थी वह प्राप्त करता था। इस प्रकार से लोग अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति किया करते थे। समय के साथ साथ इसमें बदलाव आया और मुद्रा में विनिमय होने लगा। अब वस्तु खरीदने के लिए पैसा देना पड़ता था। धीरे धीरे अब इसमें भी परिवर्तन आया और अब ई बैंकिंग के माध्यम से, मोबाइल बैंकिंग के माध्यम से भुगतान ऑनलाइन किया जाने लगा है, जो ऑनलाइन भुगतान की नई प्रणाली इसके अंदर आई है। तो ये बदलाव धीरे धीरे देखने में आया है। इसी प्रकार पहले जहां ग्राहक दुकान पर जाता था और वहां पर जाकर अपनी आवश्यकता की वस्तुएं प्राप्त करता था, वहीं अब वह अपने घर बैठे, अपने घर पर ही बैठे बैठे अपने मोबाइल से सभी प्रकार की शॉपिंग कर लेता है ऑनलाइन माध्यम से। तो यह नया व्यवसाय नहीं है, बल्कि यह व्यवसाय करने के नए तरीके हैं, जहां पर अब ग्राहक दुकान पर नहीं जाकर अपने घर से ही क्या करता है, खरीदारी कर लेता है। इसी प्रकार बिजनेसमैन भी अब अपने अलग-अलग जो आपूर्तिकर्ता होते हैं, अपने अलग-अलग जो पक्षकार होते हैं, उनके पास न जाकर अपने कार्यालय से ही इंटरनेट के माध्यम से उनसे संपर्क साध लेते हैं, अपना सारा कार्य कर लेते हैं। तो ये जो ई व्यवसाय है इसके बारे में और विस्तार से जानते हैं। आइए परिचय। व्यवसाय करने के तरीके को व्यवसाय पद्धति कहा जाता है। पिछले कुछ दशकों में व्यवसाय करने के तरीके में बहुत से मूलभूत परिवर्तन हुए हैं। देखिए, पिछले कुछ दशकों में बहुत तेज गति से इसमें परिवर्तन होता आया है। व्यवसाय की यह नई पद्धतियां नया व्यवसाय नहीं, वरन यह तो व्यवसाय करने के नए तरीके हैं। इसे नया व्यवसाय नहीं कहा जाता, बल्कि यह तो व्यवसाय करने के तरीकों में बदलाव है, नया तरीका है।
व्यवसाय में नए परिवर्तन के कारक। अब ये जो व्यवसाय में नए परिवर्तन आए हैं, ये किन कारकों के कारण आए हैं? देखिए, पहला कारक है डिजिटाइजेशन। डिजिटाइजेशन मतलब ज़ीरो और एक। आपने बाइनरी नंबर्स के बारे में सुना होगा। कंप्यूटर में बाइनरी नंबर्स में ही सारी सूचनाएँ क्या होती है, सेव होती है। इसे डिजिटलाइजेशन भी कहा जाता है। इंटरनेट और इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जैसे कंप्यूटर, मोबाइल, लैपटॉप, इनके माध्यम से और इंटरनेट के माध्यम से अब क्या है, व्यवसाय होने लगा है। कई चीज़ें बड़ी आसान हो गई है। जहां पर पहले कोई आपूर्तिकर्ता दूर रहता था तो व्यवसायी उसके पास जाता था, उसको क्या करता था, सूचना प्रदान करता था, काफ़ी लंबी समय अवधि लग जाती थी। लेकिन अब इस डिजिटलाइजेशन के कारण क्या है, सूचनाएं जल्दी पहुंच जाती है। तो अब जो नई पद्धतियां आ रही है उसमें इस डिजिटाइजेशन का भी बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। इसे अंकीकरण भी कहा जाता है। बाह्य स्रोतीकरण, देखिए कई फर्में ऐसी हैं जो कि किसी कार्य में दक्ष होती हैं और उसके अलावा अन्य कार्य भी उन्हें करने होते हैं। ऐसी स्थिति में वे अपने मुख्य काम के अतिरिक्त जो द्वितीयक काम होते हैं, दूसरे काम होते हैं, उन्हें किसी दूसरी फर्म से करवा लेते हैं, ठेके पर करवाते हैं। इसे बाह्य स्रोतीकरण कहा जाता है। मुख्य काम के अतिरिक्त अन्य काम दूसरों से करवाना, और जो ये दूसरी फर्में होती है ये उन कार्यों में विशेषज्ञ होती है। तो इस प्रकार से बाह्य स्रोतीकरण के माध्यम से भी व्यवसाय में काफ़ी परिवर्तन आए हैं। तीसरा है वैश्वीकरण। देखिए, अब पूरा विश्व एक छोटे गांव के रूप में हो गया है। सभी लोग जैसे गांव में एक दूसरे को जानते हैं, एक दूसरे के बारे में सारी जानकारी रखते हैं, उसी प्रकार अब पूरा विश्व एक ग्लोबल विलेज बन गया है। सभी देश एक दूसरे के नज़दीक आए हैं और एक दूसरे के बारे में वो जानकारी रखने लगे हैं। बच्चों, इस चैप्टर में हम डिजिटाइजेशन के माध्यम से जो ई व्यवसाय होने लगा है इसके बारे में अध्ययन करेंगे, साथ ही साथ बाह्य स्रोतीकरण को भी विस्तार से देखेंगे। व्यवसाय प्रबंधक और व्यवसाय चिंतक हमेशा व्यवसाय प्रक्रियाओं को उन्नत करने के प्रयत्न में नए एवं बेहतर तरीकों को विकसित करने में लगे रहते हैं। देखिए, जो व्यवसाय प्रबंधक और व्यवसाय चिंतक होते हैं, इनका काम होता है किस प्रकार व्यवसाय को आगे बढ़ाया जाए, और वो लगातार नए-नए तरीकों को ढूंढना और उन्हें विकसित करने का कार्य करते रहते हैं। व्यावसायिक फर्मों को अच्छी गुणवत्ता, गुणवत्ता किस प्रकार से अच्छी की जाए, कम मूल्य पर और तीव्र सुपुर्दगी एवं अच्छी ग्राहक सेवा के लिए ग्राहकों की बढ़ती मांग और बढ़ते प्रतिस्पर्धा दबाव को सफलतापूर्वक झेलने के लिए अपनी उपयोगिता, सृजन एवं मूल्य सुपुर्दगी क्षमताओं को मजबूत बनाना पड़ता है। हर फर्म यह चाहती है कि उसकी जो वस्तु हो वो अच्छी गुणवत्ता की हो, उसका मूल्य कम हो और प्रतियोगिता में वह आसानी से सामना कर सके दूसरी कंपनियों का, तो इसके लिए वह लगातार प्रयत्नशील रहती है और अपनी उपयोगिता को, अपनी सृजन क्षमता को और कम मूल्य पर ग्राहक को सुपुर्द करने की जो उसकी क्षमता होती है, इसके विकास के लिए वह लगातार कार्यरत करती रहती है, नए-नए परिवर्तन करती रहती है। आगे देखते हैं बच्चों, ई व्यवसाय। देखिए, ई व्यवसाय से तात्पर्य है इलेक्ट्रॉनिक व्यवसाय। जहां पहले जो ये फर्म संचालक होता है यह अपने पूर्तिकर्ता, अपने पूर्तिकर्ता से, जो कि मान लीजिए 200 किलोमीटर दूर है, अब इससे कोई सामान की आवश्यकता पड़ी तो यह उसे सूचना भेजेगा 200 किलोमीटर दूर, फिर वहां से सामान आएगा। इस प्रक्रिया में बहुत समय लग जाता था। इसकी ये फर्म संचालक है, इसकी फैक्ट्री 150 किलोमीटर दूर है, क्योंकि प्रबंधक कहीं और जगह रहते हैं, संचालक कहीं और जगह रहते हैं, उनका कार्यालय अलग जगह होता है और उनकी फैक्ट्रियां अलग जगह होती है। तो ये इसकी फैक्ट्री मान लीजिए बहुत दूर है। अब इस फैक्ट्री में कोई समस्या आई तो उसके बारे में इसे सूचना दी जाएगी। तो यहाँ पर व्यक्ति आया, सूचना दी और फिर यहाँ से यहाँ पर यह उसको निस्तारित करने के लिए पहुंचेगा। लेकिन अब ऐसा नहीं होता। अब इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से, कंप्यूटर के माध्यम से यह अपने आपूर्तिकर्ता को मैसेज के द्वारा पूर्ति करने के लिए कहेगा और आदेश मिलते ही तुरंत माल रवाना हो जाएगा। और यहाँ से जो इसकी फैक्ट्री है वहाँ से भी इंटरनेट के माध्यम से, कंप्यूटर के माध्यम से इसके पास समस्या पहुंचाई जाएगी। यह तुरंत उसका निदान करने का प्रयास करेगा। उसके बारे में कंप्यूटर के माध्यम से ही यह क्या करेगा, उसका सुधार करने का प्रयास करेगा। यह उन्हें किस प्रकार से सुधार करना है इसके बारे में अवगत करा देगा। तो अब इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से व्यवसाय बड़ा क्या हुआ है, आसान हो गया है। ई व्यवसाय को ऐसे उद्योग, व्यापार और वाणिज्य के संचालन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जिसमें हम कंप्यूटर नेटवर्क तंत्र का प्रयोग करते हैं। देखिए, इसमें कंप्यूटर नेटवर्क तंत्र का प्रयोग किया जाता है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेज का प्रयोग किया जाता है। कंप्यूटर के माध्यम से यहाँ से सूचना इस प्रबंधक के पास पहुंचाई गई, इसने भी कंप्यूटर के माध्यम से तुरंत संपर्क साध लिया। मेल के माध्यम से, आजकल व्हाट्सएप के माध्यम से भी यह कार्य आसानी से हो जाता है।
इंटरनेट एक सार्वजनिक एवं सुगम मार्ग है। देखिए, जो इंटरनेट है वो एक सार्वजनिक और सरल मार्ग है जिससे सूचनाएं एक स्थान से दूसरे स्थान पर आराम से पहुंचाई जाती है। वहीं फर्में नितांत निजी और अधिक सुरक्षित नेटवर्क का प्रयोग अपने आंतरिक कार्यों के अधिक प्रभावी एवं कुशल प्रबंधन के लिए करती है। कई फर्में अपना निजी नेटवर्क भी चलाती हैं जो कि उसके क्षेत्र में ही, उसके कार्यालय के अंदर ही कंप्यूटर आपस में जुड़े होते हैं। सभी कंप्यूटर नेटवर्किंग के माध्यम से आपस में क्या होते हैं, जुड़े होते हैं, जिससे सूचनाएं आसानी से इधर उधर आ जा सके और इसमें गोपनीयता भी बनी रहती है। और इंटरनेट के माध्यम से इंडिया में बैठा हुआ जो व्यवसायी है वह आसानी से यूएसए में बैठे हुए व्यवसायी के संपर्क में रहता है। लगातार उससे संपर्क बनाने में वह क्या हुआ है, सफल हुआ है। ई व्यवसाय बनाम ई कॉमर्स। बच्चों, ई व्यवसाय और ई कॉमर्स, देखिए इसे समझते हैं। पहले ई कॉमर्स को समझते हैं कि ये ई कॉमर्स क्या है। इसे इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स भी कहा जाता है, यह ई इलेक्ट्रॉनिक्स को इंगित करता है। इसमें कंप्यूटर के माध्यम से या इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के माध्यम से खरीदना व बेचने का कार्य होता है। साथ ही इसमें भुगतान, जो लेन देन होता है, वह भी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से ही होता है। यह सब भाग है ई कॉमर्स का। जबकि जो ई व्यवसाय है, इसमें अन्य जो व्यावसायिक गतिविधियां हैं, जैसे उत्पादन से संबंधित, जैसे वित्त से संबंधित जो हमारा रिकॉर्ड होता है, जो कैश बुक होती है, लेखांकन से संबंधित होता है कार्य, वह सारा भी इसी में इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से किया जाता है। इसी प्रकार विपणन से संबंधित कार्य भी इसके माध्यम से किया जाना, विज्ञापन से संबंधित कार्य भी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से किया जाना, ये सभी ये सभी ई व्यवसाय के भाग होते हैं, ई व्यवसाय के अंतर्गत आते हैं। ई व्यवसाय ई कॉमर्स से अधिक व्यापक व अधिक विस्तृत शब्द है। देखिए, अधिक व्यापक और अधिक विस्तृत है क्योंकि ई कॉमर्स भी किसका भाग है, ई व्यवसाय का ही एक भाग होता है। ई व्यवसाय में ई कॉमर्स भी सम्मिलित होता है। ई कॉमर्स एक फर्म के अपने ग्राहकों और पूर्तिकर्ताओं के साथ इंटरनेट पर पारस्परिक संपर्क को सम्मिलित करता है। एक फर्म के अपने ग्राहकों और अपने जो आपूर्तिकर्ता हैं उनके साथ संपर्कों को क्या करता है, सम्मिलित करता है। जबकि ई व्यवसाय न केवल ई कॉमर्स वरन व्यवसाय द्वारा इलेक्ट्रॉनिक माध्यम द्वारा संचालित किए गए अन्य कार्यों जैसे उत्पादन, स्टॉक प्रबंध, उत्पाद विकास, लेखांकन एवं वित्त और मानव संसाधन को भी सम्मिलित करता है। इसमें अन्य जो व्यावसायिक गतिविधियां होती है वो भी सम्मिलित होती है। देखिए यहाँ पर एक चीज है, जिस प्रकार व्यवसाय व्यापार से बड़ा होता है, विस्तृत होता है, उसी प्रकार ई व्यवसाय भी ई कॉमर्स से बहुत व्यापक होता है। ई व्यवसाय का क्षेत्र, अब इसके कार्य क्षेत्र की हम बात कर लेते हैं बच्चों। देखिए ये जो पूर्ति करता है, यहाँ आप इस चार्ट में देखेंगे, इसमें हम चार तरीके से इसके क्षेत्र को देखेंगे। पहले ये जो पूर्ति करता है, सामान के जो आपूर्ति करता होते हैं, कच्चा माल आपूर्ति करने वाले होते हैं, वो फर्म से लेन देन करते हैं। वो फर्म से क्या करते रहते हैं, लेन देन करते रहते हैं, फर्म को कच्चा माल देते हैं, वहां से धन प्राप्त करते रहते हैं। इन दोनों के बीच में, यानी एक फर्म, जो ये फर्म है पूर्तिकर्ता की, इस फर्म से दूसरी फर्म को के साथ जो लेन देन किया जाता है उसे कहा जाता है फर्म से फर्म लेन देन, B to B, business to business लेन देन। इसी प्रकार एक फर्म का अपने ग्राहक से जो लेन देन होता है उसे कहा जाता है बी टू सी लेन देन, बिजनेस टू कस्टमर लेन देन। इसी प्रकार एक फर्म के जो अलग अलग विभाग हैं, यहां आप देखिए क्रय विभाग, उत्पादन विभाग, शोध विभाग, मानव संसाधन विभाग, वित्त विभाग और विपणन विभाग। जब ये एक जो फर्म है उसके अलग अलग विभाग एक दूसरे के संपर्क में आते हैं, एक दूसरे से संपर्क करते हैं, एक दूसरे से इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से इनमें क्या होता है, संपर्क होता है, तो यह अंतः बी कॉमर्स कहलाता है। इसे हम क्या कहते हैं, अंतः B commerce, intra B commerce भी कहते हैं, अंतः फर्म कॉमर्स भी कहते हैं। इसी प्रकार एक ग्राहक दूसरे ग्राहक से वस्तुओं का जब आदान प्रदान करते हैं तो वह ग्राहक से ग्राहक कॉमर्स कहलाता है, C to C, customer to customer commerce कहलाता है। देखिए इसके अंदर हमने बी टू बी फर्म से फर्म, बी टू सी फर्म से ग्राहक, इंट्रा बी कॉमर्स अंतः फर्म, ग्राहक से ग्राहक सी टू सी के बारे में इस चित्र के अंदर सारा विस्तार से दिया हुआ है। आगे देखते हैं, इन्हें विस्तार से देख लेते हैं बच्चों। फर्म से firm commerce, B to B, business to business commerce. देखिए एक बिजनेसमैन है, एक फर्म है, मान लीजिए ये रेस्टोरेंट है। अब इसे सब्जी की आवश्यकता होती है, रेस्टोरेंट चलाता है, तो ये क्या करेगा, सब्जी सप्लायर से, सब्जी का जो सप्लायर होता है उससे क्या करता है, लेन देन करता है। इसकी भी एक फर्म है और इसका भी एक फर्म है, तो यह जो लेन देन होता है बी टू बी लेन देन होता है। इसी प्रकार उत्पादक जो होता है, उत्पादक की जो फर्म है वह क्या करती है, थोक विक्रेता को देती है। यह भी अपना व्यवसाय चला रहा है तो यह बी टू बी। थोक विक्रेता किसे देता है, फुटकर विक्रेता को देता है, तो यह भी बी टू बी का ही एक उदाहरण है। आइए, ई कॉमर्स लेन देनों में शामिल दोनों पक्ष व्यवसायिक पक्ष हैं, व्यवसायिक फर्में हैं, इसीलिए इसे फर्म से फर्म अर्थात व्यवसाय से व्यवसाय नाम दिया गया है। दोनों ही क्या होती हैं, फर्में होती हैं, दोनों ही व्यवसाय इकाइयां होती है, इसलिए इसे बी टू बी नाम दिया जाता है। उपयोगिता सृजन अथवा मूल्य सुपुर्दगी के लिए किसी व्यवसाय को अनेक व्यवसायिक फर्मों से पारस्परिक संवाद करना होता है, जो कि पूर्तिकर्ता अथवा विविध आगतों के विक्रेता हो सकते हैं अथवा उस माध्यम का हिस्सा हो सकते हैं जिसके द्वारा फर्म अनेक उत्पादों को उपभोक्ताओं तक पहुंचाती है। देखिए, आपूर्तिकर्ता भी हो सकता है वह, और वह कोई अन्य फर्म भी हो सकती है। साथ ही साथ अपने उत्पादों को ग्राहकों तक पहुंचाने के क्रम में जितने भी विक्रेताओं से संपर्क किया जाता है वो भी बी टू बी कॉमर्स के अंतर्गत आते हैं। ई कॉमर्स का प्रयोग सूचना प्रलेखों के साथ ही मुद्रा हस्तांतरण की गति में वृद्धि के लिए भी किया जाता है। ई कॉमर्स शब्द का मूल आशय इलेक्ट्रॉनिक डाटा अंतर्विनिमय ईडीआई तकनीक का प्रयोग कर व्यावसायिक प्रलेखों जैसे क्रय आदेशों क्रय आदेशों अथवा बीजकों को भेजकर एवं प्राप्त कर फर्म से फर्म लेन देनों को सुगम बनाना है। अब ये दोनों जो भी फर्में हैं ये क्या करती हैं, क्रय आदेश ऑनलाइन भेजेगी कि भाई हमें इतना क्या है सामान चाहिए। इसने क्या किया, क्रय आदेश भेजा कि हमें आपसे इतना सामान खरीदना है। यह क्या करेगा, उसको जो बिल है वो क्या करेगा, वो भी ऑनलाइन भेज देगा कि ये हमारा बिल है, इसका भुगतान करें। यह फर्म क्या करेगी, उसका भुगतान ऑनलाइन कर देगी। इस प्रकार से बी टू बी कॉमर्स के अंदर एक फर्म दूसरे फर्म से क्या है, संपर्क में बनी रहती है। अगला है फर्म से ग्राहक, B to C, business to customer. देखिए अभी हमने एक रेस्टोरेंट का उदाहरण लिया था। रेस्टोरेंट संचालक क्या करेगा, उत्पाद तैयार कर रहा है, उसने उत्पाद तैयार किया, उसके पास कौन आया, ग्राहक आया, और उसने किसे दे दिया, ग्राहक को अपना उत्पाद दे दिया। ग्राहक ने उसे क्या दे दिया, पैसे दे दिए। अब ऑनलाइन माध्यम में क्या होता है, ग्राहक ऑर्डर देता है, ऑनलाइन ऑर्डर देगा, रेस्टोरेंट संचालक उसे क्या कहेगा कि भाई इतनी रेट है, तो वह ऑनलाइन ही उसका क्या कर देता है, भुगतान भी कर देता है और यह उसे डिलीवरी के लिए भिजवा देता है। आपने जोमेटो का नाम सुना होगा, आपने स्विगी स्विगी का नाम सुना होगा, वो इसी माध्यम से या ऐसे जो संचालक होते हैं उनसे ग्राहकों तक वस्तुएं पहुंचाने का कार्य करते हैं। फर्म से ग्राहक, व्यवसाय से ग्राहक लेन देनों में एक छोर पर व्यावसायिक फर्म तथा दूसरे छोर पर इसके ग्राहक होते हैं। एक छोर पर तो व्यावसायिक फर्में होती है, दूसरे छोर पर कौन होते हैं, ग्राहक होते हैं। ई कॉमर्स का फर्म से ग्राहक रूप एक व्यवसाय के लिए हर समय अपने ग्राहकों के संपर्क में रहना संभव बनाता है। हर समय ग्राहक से व्यवसायी क्या रहता है, संपर्क में रह सकता है। फर्म से ग्राहक, व्यवसाय से ग्राहक तक का एक तरफा आवागमन होता है। देखिए, बिजनेस से कहाँ जाएगा सामान, ग्राहक तक जाएगा, यह एक तरफा आवागमन होता है। आगे देखते हैं, अंतः बी कॉमर्स। एक जो व्यवसायिक फर्म है, एक जो फर्म है, इसके अलग-अलग विभाग, जो अलग-अलग विभाग होते हैं, इनके बीच में जो कम्युनिकेशन होता है वह इसके अंतर्गत आता है। यहाँ इलेक्ट्रॉनिक लेन देनों में सम्मिलित पक्ष एक ही व्यावसायिक फर्म के भीतर ही होते हैं, इसीलिए इसे अंतः बी कॉमर्स नाम दिया गया है। कंप्यूटर नेटवर्क के प्रयोग ने विपणन विभाग के लिए यह संभव बनाया है कि वह उत्पादन विभाग के सतत संपर्क में रहे। देखिए, जो विपणन विभाग होता है, मार्केटिंग डिपार्टमेंट होता है, वह प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के लगातार संपर्क में रहता है। यह उत्पादन विभाग है, यह विपणन विभाग है और यह वस्तुओं का क्रय करने वाला विभाग है, यह वित्त विभाग। अब ये एक दूसरे के लगातार संपर्क में रहते हैं इंटरनेट की मदद से। जो फर्म का आंतरिक नेटवर्क है उसके माध्यम से ये आपस में संपर्क में रहते हैं। उत्पादन विभाग को यदि उत्पादन विभाग को यदि कच्चे माल की आवश्यकता है तो वह तुरंत क्रय विभाग को सूचना देगा, हमें कच्चे माल की आवश्यकता है। क्रय विभाग उसकी क्या करेगा, पूर्ति करेगा। क्रय विभाग को पैसे की आवश्यकता है, वह तुरंत वित्त विभाग से संपर्क करेगा कि भैया हमको पैसे की आवश्यकता है, सामान खरीदना है, तुरंत उसको पैसा प्राप्त होगा। इसी प्रकार जो मार्केटिंग डिपार्टमेंट है वह उत्पादन विभाग को कहेगा कि भैया आपका जो प्रोडक्ट है वो जल्दी से जल्दी भेजो ताकि उसे मार्केट में भेजा जा सके, मार्केट में उसका क्या किया जा सके, बिक्री की जा सके। तो इस प्रकार ये सारे जो एक फर्म की जो अलग-अलग विभाग हैं वो एक दूसरे के जो संपर्क में रहते हैं, यह अंतः बी कॉमर्स होता है।
और प्रत्येक ग्राहक की आवश्यकता अनुसार उत्पाद प्राप्त करे। इंटरनेट संगठन की विभिन्न इकाइयों के मध्य पूरी जानकारी के आधार पर निर्णय के लिए मल्टीमीडिया आलेखीय प्रेषण को सुगम बनाता है। इससे बेहतर समन्वय, तीव्र निर्णय और द्रुत कार्य प्रवाह संभव होता है। देखिए, जब जब सारे विभाग, जो भी विभाग हैं, वो एक दूसरे के संपर्क में हैं, वो एक दूसरे के क्या है, संपर्क में हैं, तो इसमें क्या होगा, जो सूचनाएँ हैं वो तेजी से एक दूसरे के बीच में फैल जाएगी, एक दूसरे में प्रसारित हो जाएगी, निर्णय लेने में आसानी होगी और कार्य भी तेजी से संपन्न होते हैं। अगला है ग्राहक से ग्राहक कॉमर्स, सी टू सी। देखिए, आपने ओएलएक्स का नाम सुना होगा। यहाँ पर क्या होता है, ग्राहक अपने क्या है, उत्पाद बेचते हैं। एक ग्राहक के पास कोई वस्तु है तो वह क्या करता है, इस पर अपलोड कर देता है। दूसरे व्यक्ति को उसी वस्तु की आवश्यकता है तो वह इस इस पर जो अपलोड की गई है सूचना इंटरनेट पर, वह इसे प्राप्त हुई, तो यह क्या करेगा, इससे संपर्क करके और आपस में क्या कर लेंगे, लेन देन कर लेंगे। तो यह भी ग्राहक है, यह कोई विक्रेता नहीं है, इसके पास वस्तु है तो इसने क्या किया, उसको दे दिया। और मान लीजिए इसके पास भी कोई वस्तु है तो वह इसने ले ली। पहले वस्तु विनिमय जो होता था वह ग्राहक टू ग्राहक ही होता था, एक ग्राहक से दूसरा ग्राहक, दोनों आपस में एक दूसरे की आवश्यकताओं की क्या कर देते थे, पूर्ति कर देते थे। लेकिन इसमें इसमें अब किसका रोल आ गया है, इंटरनेट पर जो वेबसाइट है उसका रोल महत्वपूर्ण हो गया है। यहाँ व्यवसाय की उत्पत्ति ग्राहकों से होती है तथा उसका अंतिम गंतव्य भी ग्राहक ही होता है, इसीलिए इसे ग्राहक से ग्राहक नाम दिया गया है। इसका एक श्रेष्ठ उदाहरण है ईबे में मिलता है, जहां उपभोक्ता अपनी वस्तुएं एवं सेवाएं दूसरे उपभोक्ता को बेचते हैं। इस गतिविधि को अधिक सुरक्षित एवं मजबूत बनाने के लिए अनेक तकनीकों का उद्भव हुआ है। ईबे सभी विक्रेताओं एवं क्रेताओं को एक दूसरे को आंकने की अनुमति देता है। आपने स्टार देखे होंगे, फोर स्टार, फाइव स्टार तक, तो किसी को 3.2 स्टार मिलता है, किसी को 4 स्टार होता है। तो यह क्या है, आंकने की एक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से आप उसके बारे में जान सकते हो। मान लीजिए किसी की रेटिंग एक स्टार है, वन स्टार है, तो उसकी रेटिंग इसका मतलब कम है, और किसी की फाइव स्टार रेटिंग है तो इसका मतलब क्या है, उसकी रेटिंग अच्छी है। तो आप इससे खरीदने का क्या है, कार्य करते हैं। तो यह ग्राहक टू ग्राहक कॉमर्स भी महत्वपूर्ण है। ओएलएक्स, क्विकर इसके महत्वपूर्ण क्या है, उदाहरण हैं। अगला है C to B commerce. देखिए बच्चों, हमने बी टू सी कॉमर्स के बारे में अभी जानकारी प्राप्त की, फर्म से ग्राहक कॉमर्स के बारे में जानकारी प्राप्त की। यह ठीक उसका उल्टा होता है। इसमें ग्राहक जो है, इसमें ग्राहक जो है वह कंपनी के कॉल सेंटर, जो कॉल सेंटर पे बैठे हुए व्यक्ति होते हैं, कॉल सेंटर पर टोल फ्री नंबर पर कॉल करता है और वहां से अपनी उत्पा-, अपनी जानकारी प्राप्त कर लेता है। इसको जो भी जानकारी चाहिए वह यह जानकारी कहाँ से प्राप्त करता है, कॉल सेंटर पर। और कॉल सेंटर पर वह मोबाइल के माध्यम से कॉल करके, इंटरनेट के माध्यम से संपर्क स्थापित करके वह क्या करता है, अपने जो आवश्यकता की वस्तु है उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर लेता है और इससे उसे खरीदारी में स्वतंत्रता प्राप्त होती है। ग्राहक से फर्म कॉमर्स भी एक वास्तविकता है जो ग्राहकों को इच्छानुसार खरीदारी की स्वतंत्रता उपलब्ध कराती है। यह उपभोक्ताओं को शॉपिंग की स्वतंत्रता देता है। उपभोक्ता कॉल सेंटर पर टोल फ्री नंबर के द्वारा पूछताछ कर सकते हैं, उत्पादों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। C to E commerce, customer to employer commerce, इसके अंतर्गत कंपनी कर्मचारियों की भर्ती, साक्षात्कार, चयन और प्रशिक्षण आदि प्रक्रिया आसानी से पूरी कर सकती है। यह भी इंटरनेट के माध्यम से किया जाने वाला कार्य है जिसमें दो पक्ष एक दूसरे के संपर्क में रहते हैं और इससे कोई भी एम्प्लॉयर जो है वह कर्मचारियों की भर्ती आसानी से कर लेता है, उनका चयन कर लेता है, उनकी नियुक्ति कर लेता है, उन्हें प्रशिक्षण आसानी से प्रदान कर देता है। ई कॉमर्स के लाभ। अब ई कॉमर्स के क्या-क्या लाभ हैं बच्चों, वो भी देख लेते हैं। पहला लाभ, व्यवसाय संगठन को लाभ। देखिए इसे हम दो बिंदुओं में पढ़ेंगे, व्यवसाय संगठन को लाभ, दूसरा उपभोक्ता या समाज को लाभ। तो पहले देख लेते हैं व्यवसाय संगठन को लाभ। बाजार स्थान का राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय बाजारों तक विस्तार। अब एक फर्म का जो बाजार है, जैसे मान लीजिए ये फर्म है जयपुर की, तो पहले क्या था, जयपुर का ग्राहक ही इससे खरीदारी करता था। अब इससे इटली का कोई व्यक्ति है वह भी इस फर्म से, यहाँ की फर्म से क्या करेगा, खरीदारी कर सकता है। इसी प्रकार जापान का कोई व्यक्ति है वह भी इस फर्म से क्या कर सकता है, खरीदारी कर सकता है। और यह फर्म भी किसी भी अंतर्राष्ट्रीय फर्म के साथ संपर्क में रह सकती है। तो इसका बाजार जो था वह अब स्थानीय से कैसा हो गया है, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बदल गया है। और यह सब किसके माध्यम से हुआ है, इंटरनेट के माध्यम से, क्योंकि इंटरनेट के माध्यम से पूरा विश्व एक दूसरे से जुड़ गया है। प्रचालन लागत में धीमी गिरावट, इससे प्रचालन लागत में भी गिरावट आई है।
आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन में खींच पुल की सुविधा, और जो आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन था उसमें भी देखिए अब क्या हो रहा है, अब यह फर्म जो है यह सीधे तौर पर ग्राहक से जुड़ गई है। यह सीधे क्या है, इंटरनेट के माध्यम से अपने उत्पाद बेचने लगी है, तो क्या हुआ, ग्राहक सीधा इससे जुड़ गया है। तो बीच में जो मध्यस्थ हुआ करते थे, आपूर्ति श्रृंखला में जो बीच के अंदर चरण थे, वो चरण अब समाप्त होने लगे हैं। प्रतिस्पर्धियों पर प्रतिस्पर्धा लाभ, और चूंकि अब इस फर्म के उत्पाद जो है वह इंटरनेट पर उपलब्ध हैं, तो ग्राहक आसानी से उन तक पहुंच बना सकता है और इससे इनकी लागतों में भी कमी आई है, जिससे क्या हुआ है, यह प्रतिस्पर्धा में भी आसानी से खड़े हो पाते हैं और प्रतिस्पर्धियों पर प्रतिस्पर्धा लाभ इनको प्राप्त होता है। उचित समय प्रबंधन तथा व्यवसाय प्रक्रिया को बल मिलना, और चूंकि अब ये अपना समस्त ध्यान प्रबंधन पे देते हैं, समय पर सही वस्तु, सही गुणवत्ता की वस्तु ग्राहक तक पहुंचे, इस बात पर ये ध्यान देने लगे हैं। साथ ही साथ व्यवसाय प्रक्रिया को ये तेज गति से सुदृढ़ करने पर अपना ध्यान देने भी लगे हैं। यह भी ई कॉमर्स के कारण से संभव हो पाया है, क्योंकि अब ग्राहक सीधा उनसे जुड़ गया है फर्मों से, और फर्मों का जो व्यवसाय है वह भी बहुत अधिक विस्तृत हुआ है। बड़ी फर्मों के साथ साथ छोटी फर्मों का सह अस्तित्व, देखिए अब जो दुकान होती है वहां पर अगर हम जाते हैं तो वहां पर हम क्या पाते हैं कि अलग-अलग कंपनियों के वहां प्रोडक्ट होते हैं, तो वहां आसानी से हमें ये पता चल जाता है यह तो ब्रांडेड कंपनी है, क्योंकि ब्रांडेड कंपनियों के प्रोडक्ट क्या होती हैं, कोई भी दुकान फ्रंट में रखती है उसे बहुत बड़ा चढ़ाकर दिखाया जाता है, और जो छोटी कंपनी के उत्पाद हैं उन्हें अलग से नीचे रखा जाता है। जबकि इंटरनेट पे क्या होता है, चाहे छोटी फर्म हो चाहे बड़ी फर्म हो, सभी के उत्पाद क्रम से आते हैं, सभी के उत्पाद आपस में एक दूसरे के साथ आते जाते हैं। एक बड़ी फर्म का है, दूसरा छोटी फर्म का है, फिर बड़ी फर्म का आ गया, फिर छोटी फर्मों के आ गए, तो उसमें बड़ी फर्म और छोटी फर्म दोनों को ही बराबर उसमें क्या होता है, अवसर प्राप्त होते हैं। ग्राहक दोनों ही फर्मों के उत्पादों को देख सकता है, उनके बीच समीक्षा कर सकता है, जबकि दुकान पर ऐसा संभव नहीं होता था। अब ग्राहकों तथा समाज को लाभ, देखिए लोचशीलता सबसे बड़ा लाभ प्राप्त हुआ है लोचशीलता का। अब ग्राहक किसी भी कंपनी का कोई भी उत्पाद कभी भी प्राप्त कर सकता है। वह अमेजन, फ्लिपकार्ट पर जाकर वहां पर कई सारे ढेर सारों उत्पादों में से कोई सा भी उत्पाद प्राप्त कर सकता है, चाहे वह देसी कंपनी हो चाहे वह विदेशी फर्म का उत्पाद हो, वह आसानी से किसी भी उत्पाद को प्राप्त कर सकता है। प्रतिस्पर्धात्मक मूल्य, छूट, मूल्य त्यागना और ई कॉमर्स के माध्यम से आपने देखा होगा दुकान पर जब हम सामान लेने जाते हैं तो वहाँ पर बहुत कम छूट प्रदान की जाती है, वहाँ पर हमें बार्गेनिंग करनी होती है, मोल भाव करना होता है, जबकि इंटरनेट पर ऐसा करने की आवश्यकता ही नहीं होती, क्योंकि वहाँ पर कभी विशेष अवसरों पर क्या है, छूट प्रदान कर दी जाती है। और यह छूट भी कैसी होती है, 20% तक, 30% तक, 60% तक की छूट उपलब्ध होती है, जो कि दुकानों पर मिलना असंभव होता है। तो देखिए यहाँ पर और प्रतिस्पर्धात्मक मूल्य, जब दो कंपनियों का मूल्य जब बराबर होने लगता है तो एक कंपनी वहां पर अपना मूल्य क्या है, कम कर लेती है, तुरंत कम कर लेती है, जिससे उसके ग्राहकों की संख्या बढ़े। तो यह ई कॉमर्स पर संभव होता है। वहां पर प्रतिस्पर्धात्मक मूल्य, छूट और मूल्य त्यागने जैसी बातें वहां उपलब्ध हो जाती है। अन्य विकल्प तथा पसंद, देखिए ई कॉमर्स के माध्यम से उपभोक्ता अपनी पसंद के उत्पाद प्राप्त कर लेता है और वहां पर उसके पास कई सारे ढेर सारे विकल्प होते हैं, वह उन विकल्पों में से अपना चयन कर सकता है। त्वरित एवं समयानुसार सुपुर्दगी, डिजिटाइज्ड उत्पाद, और सिर्फ एक बटन क्लिक करते ही, एक बटन क्लिक करते ही आपका ऑर्डर प्रेषित हो जाता है, आपने ऑर्डर दे दिया है और अब उसका निश्चित समय पर आपके पास क्या हो जाएगी, सुपुर्दगी हो जाती है। ग्राहकों अनुसार उत्पाद, ई कॉमर्स के माध्यम से ग्राहकों की आवश्यकता के अनुसार जो उत्पाद हैं वो वेबसाइट पर उपलब्ध होते हैं, वो ढेरों उत्पाद वहां पर उपलब्ध होते हैं जिनमें से ग्राहक को अपनी आवश्यकता के अनुसार उत्पाद का चयन करना होता है। ई नीलामी की सुविधा भी ई कॉमर्स के माध्यम से उपलब्ध होती है। रोजगार की संभावनाएं, जब बहुत अधिक लोग इस प्रकार से वस्तुओं की डिमांड करेंगे तो जो व्यवसायी हैं उनको उत्पादन भी बढ़ाना होगा और जब उत्पादन बढ़ेगा तो उन्हें लोगों को रोजगार भी देना होता है। साथ ही साथ ई कॉमर्स के द्वारा वस्तुएं, जो वस्तुएं हैं वो ग्राहकों तक पहुंचानी होती हैं। देखिए ये वस्तुएं ग्राहकों तक पहुंचानी होगी, इसके लिए भी बहुत से लोगों को रोजगार प्रदान किया जाता है। तो ई कॉमर्स के माध्यम से भी रोजगार का सृजन होता है। दूर तक पहुंच, और इस माध्यम से अब सुदूर गांवों तक भी कई कंपनियों के उत्पाद पहुंचाए जाने लगे हैं। फ्लिपकार्ट, अमेजन ये ऐसी वेबसाइट हैं जिन पर जाकर कोई भी ग्राहक अपने पसंद का उत्पाद प्राप्त कर सकता है। वो वहाँ पर जाकर अपनी पसंद के उत्पादों का चयन कर सकता है और उन्हें अपने गांवों में, अपने दूर दूर तक स्थित गांवों में भी मंगवा सकता है। बच्चों, आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।